पसार के कुछ चीजे हैं जिसमें बदली नहीं चलती पहला भोजन ऐसा हो सकता है बही मुझे बहुत जरूरी काम है मेरे बदले का भोजन कर लो मेरा पेट बर जाएगा हो सकता है ऐसा? नहीं खुद कोई करना पड़ेगा दूसरा शादी कोई काई दे बहुत जरूरी मीटिंग है फेरे तुम ले लो में दोस्त तो तुम मेरे फेरे ले लो फिर मैं आ जाओ कर सकते हैं ऐसा? नहीं तीसरा मर क्यों मेरे गर में शादी है बही मेरे बदले तुम मर जाओ कोई मरेगा और चौथा सत्संग सत्संग में भी बदली नहीं चलती है ये खास करके पुरुषवर्ग के लिए है ये बात मैंने कई पुरुषों को कहते हुए सुना है हम इतनी पुजा पाट नहीं करते काम करते हैं पत्नी करती है उसके बदले का हमें मिल जाता है कुछ भी नहीं मिलता एक प्रतिश्यत नहीं मिलता मैं सची कह रही हूँ वो जो कर रहे हैं सब उनको मिल रहा है सत्संग में बदली नहीं चलती भगवान ने प्रहलाद जी सिका के प्रहलाद तुम स्वर्ग जाना चाहते हो कि नर्ख उन्होंने क्या जवाब दिया होगा स्वर्ग है ना लेकिन उसके लिए तो मरना पड़ेगा तो भगवान कहते हैं खुद के मरे बिना स्वर्ग भी नहीं मिलने वाला उसके लिए भी मरना पड़ेगा पहले तुमें और मरने से सब को डर लगता है तो भगवान कहते हैं अगर कल्यान करवाना है मुक्ति चाहिए सुख चाहिए तो सत्संग तो करना पड़ेगा वो किसी और के भरों से छोड़ कर रखो के तो कैसे चलेगा हमने हर चीज को मर्यादा दी है जीवन में हर चीज को काम को रिष्टों को मनुरंजन तक को हमने मर्यादा दी है मर्यादा यानी नियम अनुसार कि हफ्टे में संडे का दिन मस्ती का दिन है तो सोचिए हमने मनुरंजन तक को इतनी मर्यादा दी है कि उसका भी दिन निकाला है सत्संग को कोई मर्यादा नहीं है पूजा पाट भी काम के अनुसार अगर काम नहीं हुआ समय मिल गया तो कर लिए नहीं तो पूजा को थृड़ा पॉस्पोन कर सकते हैं थोड़ दिर बात कर ले कि शाम को कर ले कि क्यूं कि इतना जरूरी नहीं समझा गया इसको और बच्चे यही देखते हैं हम क्यों कहते हैं आजकल के बच्चे भगवान को मानती नहीं है उनको बताया ही नहीं जा रहा कि यह जरूरी है हर चीज़ को इतनी मर्यादा दे दी गई है बच्चों के लिए कि भाई ट्यूशन इतने समय जाना है ये इतने समय करना है खेलकुद भी जरूरी है इतने समय खेलकुद के क्लासेज है तुमारी सत्संग के लिए ना उसे खुद को कुछ सिखाया जा रहा है ना उसके माता पता उसे ऐसे करते वे दिख रहे है कि नहीं भाई इतना समय हो गया इतने मज़े तो पूजा करनी ही है तो बच्चा भी देखकर सोचेगा कि जैसे ये ये सब जरूरी है ये भी जरूरी है पर उसको ऐसा कुछ नहीं दिखता तो उसको लगता है दुनिया में हर चीज़ जरूरी है वो इतना जरूरी नहीं है और जब काम पड़े तो ही करना नहीं तो ऐसे ही चले और फिर हम कहते हैं बच्चे मानते नहीं, बच्चों में संसकार नहीं है, बच्चे भगवान तो नहीं मानते हैं एक बार ट्रेन से एक मा और बेटी जा रहे थे, चोटी सी बच्ची है, और भी कई लोग है, सब बैठे हैं तो लोगों ने देखा कि वो बच्ची किताब पड़ रही है, चोटी सी बच्ची किताब पड़ रही है बाकी माताओं को बड़ा, उन्हों ने उसकी माता से पूछा कि आपने कैसे इसे सिखाया किताब पढ़ना हमारे बच्चे तो फोन ही नी छोड़ते, आईपैड में छोड़ते, दिन भर उसी में लगे रहते और वो किताब पढ़ रही है हम भी उसे सिखाए बोले हमें पता है आपने सिखाया होगा कि किताब पढ़ना चाहिए हम भी अपने बच्चों को बोलते हैं पर वो तो मानते ही नहीं उस माता ने जवाब दिया बच्चे सुनते नहीं है बच्चे देखते हैं मैं उसके सामने दिन भर किताब परती रहती है इसलिए वो भी किताब परती है आप कितना ही बोल कर समझा दीजे ये करो वो करो लेकिन जब तक आप उन चीजों को अपने जीवन में लागू नहीं करेंगे बच्चे कुछ नहीं सीखे क्योंकि वो जो देखते हैं वो ही सीखते हैं सुनते नहीं है बच्चे तो भगवान ने कहा कि जैसे सांसारिक चीजों में इतनी तुमने मर्यादा रखी है सत्संग में भी मर्यादा रखी यगर इतने बज़े पूजा का नियम है तो आंधी तुफान आजाए इतने बज़े पूजा होगी कैसे भी होगी